आज की वीडियो में हम बात करेंगे fire stick के ऐप्स को किस तरीके से Remove करेंगे। कहने का मतलब ये है कि जिन ऐप्स का इस्तेमाल आप नहीं करते हैं उनको आप किस तरीके से Remove करेंगे या उन्हें uninstall करेंगे। उससे होगा क्या, उससे आपकी तीन चीज़ें होंगी। पहला, आपकी जो fire stick की जो डिवाइस में जो स्पेस है उस जगह खाली हो जाएगी। दूसरा, आपका जो fire stick की जो रैम है वो फ्री हो जाएगी, उन ऐप्स को इस्तेमाल नहीं होगा तो वो फ्री हो जाएगी। तीसरा, आपका जो fire stick है वो और अच्छे से परफॉर्म करेगा, यानी कि वो और फास्ट हो जाएगा और अच्छे से वो काम करेगा। तो अब बात करते हैं कि हम इसे किस तरीके से इन ऐप्स को Remove कर सकते हैं। बट इसको जानने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं टॉपिक के बारे में। तो आपको करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, अपना fire stick ऑन कर लेना। यहाँ मैंने fire stick ऑन किया हुआ है, आपको नजर आ रहा होगा। आपको चले जाना है यहाँ पे इसकी सेटिंग्स में। तो यहाँ से हम चले जाते हैं सेटिंग्स में। ये आइकन नज़र आ रहा होगा आपको, यहाँ पे आइकन नज़र आ रहा होगा, इस आइकन पे चले जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है एप्लीकेशन में। अच्छा, एक चीज़ मैं और क्लियर कर देता हूँ कि ये जो fire stick यूज़ कर रहा हूँ मैं थर्ड जनरेशन यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे फोर के यूज़ कर रहे हो चाहे सेकंड जनरेशन यूज़ कर रहे हो, उसका कुछ जो डिस्प्ले होगा वो अलग हो सकता है, उसकी होम स्क्रीन जो होगी वो कुछ अलग तरीके से खुल सकती है। मेक श्योर कीजिएगा कि उसकी सेटिंग में जाइए और एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिएगा। ठीक है, यहाँ से हम इसे ओके कर देते हैं। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे मैनेज इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो इंटरनल स्पेस था वो कितना भरा हुआ है। अब यहाँ पर आपके सामने वो सभी एप्लीकेशंस आ जाएंगी जो आपने अपने fire stick डिवाइस के अंदर इंस्टॉल की हैं। तो यहाँ से अब जिन्हें Remove करना है उन्हें यहाँ से आप सेलेक्ट कर लें। जैसे कि मुझे यहाँ से Remove करना है हॉटस्टार, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हॉटस्टार का साइज जो है वो सत्तर एम बी का है और इसने मेरी काफ़ी कैशे भी यूज़ की हुई है और काफ़ी डेटा भी यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। तो मुझे अभी हॉटस्टार नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि यहाँ से इस हॉटस्टार पे क्लिक करूँगा और यहाँ नीचे जाने के बाद इसे uninstall पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ से कंफर्म कर देंगे और यहाँ से जो हमारा जो ऐप है वो जो जिसको हमें यूज़ नहीं करना है वो यहाँ से Remove हो जाएगा। तो यहाँ से अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो ऐप नज़र नहीं आ रहा है, वो हमारे fire stick से Remove हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आपके अनचाहे ऐप्स को जो आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो वो इस तरीके से यहाँ से इसे Remove कर सकते हैं या फिर uninstall कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।